आगे बढ़ेंगे। महाराष्ट्र सरकार Magnetic Maharashtra कन्वर्जेंस 2018 नाम से ग्लोबल इन्वेस्टर summit का आयोजन कर रही है। Magnetic Maharashtra का मकसद है राज्य में निवेश लाना। रविवार को इसका उद्घाटन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी करेंगे और बाद में प्रधानमंत्री और राज्य के मुख्यमंत्री देवेंद्र फडणवीस देशी विदेशी कंपनियों के सीईओ के साथ चर्चा में हिस्सा लेंगे। राज्य सरकार को इस आयोजन के जरिए 10 लाख करोड़ रुपए के निवेश प्रस्तावों के आने की उम्मीद है।
निवेश को बढ़ावा देने के लिए महाराष्ट्र सरकार आयोजित कर रही है Magnetic Maharashtra कॉन्वर्जेंस 2018। इस ग्लोबल इन्वेस्टर summit के जरिए राज्य में निवेश बढ़ाने की कोशिश होगी। 3 दिन तक चलने वाली summit का उद्घाटन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी करेंगे। इस summit में देश विदेश की दिग्गज कंपनियों के सीईओ हिस्सा लेंगे। summit में रिलायंस इंडस्ट्रीज के Mukesh Ambani, Virgin Atlantic group के रिचर्ड ब्रैंसन, लैम्बोर्गिनी के टोनिनो लैम्बोर्गिनी, एमरसन इलेक्ट्रिक के एडवर्ड मोन्जर, डीपी वर्ल्ड के सुल्तान बिन सुलेम, ह्योसांग ग्रुप के चो ह्यून जून जैसे दिग्गजों के शामिल होने की उम्मीद है।
महाराष्ट्र में निवेशों को बढ़ाने के लिए महाराष्ट्र की राज्य सरकार ने Magnetic Maharashtra कन्वर्जेंस 2018 का आयोजन किया हुआ है। ये बीकेसी के एमएमआरडीए ग्राउंड्स में ये इवेंट का आयोजन किया हुआ है। 18 फरवरी से 20 फरवरी तक ये इवेंट रहेगा। जैसा कि आप यहाँ पे अगर आसपास नज़र घुमाएं तो हम देख सकते हैं कि इवेंट का काम बहुत ही बड़ी ज़ोरों शोरों से चल रहा है। साथ ही साथ सिक्योरिटी को मद्देनज़र रखते हुए पूरी तरीके से देखा गया है कि सिक्योरिटी के मामले में कहीं भी कोई पीछे ना हटे।
राज्य सरकार निवेशकों को लुभाने के लिए राज्य में बेहतर इंफ्रास्ट्रक्चर, उद्योग को लेकर स्थिर नीति और भरपूर स्किल्ड वर्कफोर्स जैसी खूबियों को गिनाएगी। Automobile, defence, food processing, IT, electronics, heavy engineering और फार्मा सेक्टर में राज्य के अहम रोल को भी प्रदर्शनी के जरिए दिखाने की कोशिश होगी। राज्य सरकार को उम्मीद है कि इस summit के जरिए करीब 10 लाख करोड़ रुपए वैल्यू के करीब 4500 निवेश समझौतों पर दस्तखत होंगे। राज्य सरकार ने 7-8 साल में ट्रिलियन डॉलर इकॉनमी बनने का लक्ष्य रखा है। राज्य सरकार इसके लिए बड़े पैमाने पर निवेश लाना चाहती है। राज्य सरकार Magnetic Maharashtra summit में अलग अलग सेक्टर को लेकर नई नीतियों और सहूलियतों को भी सामने रखेगी।
Magnetic Maharashtra कन्वर्जेंस 2018 एक ग्लोबल इन्वेस्टर summit है और जो माननीय प्रधानमंत्री जी ने मेक इन India कार्यक्रम शुरू किया उसके अंतर्गत उसको आगे बढ़ाने का एक प्रयास है। जब हम बोलते हैं कि किसी एक राज्य में ज़्यादा से ज़्यादा निवेश आना चाहिए तो इस प्रकार का प्लेटफॉर्म जो है उसको बढ़ावा देता है और पहले होने वाले निवेश और आगे आने वाले निवेश उन सब के लिए हम एक प्रकार की कड़ी बन जाते हैं, जिसकी वजह से जो है इन्वेस्टमेंट का एक क्लाइमेट तैयार होता है।
स्टार्टअप्स के लिए खासतौर पर पुरस्कारों का भी ऐलान होगा। महाराष्ट्र सरकार चाहती है कि राज्य में और ज्यादा निवेश आए ताकि लोगों के लिए रोजगार के मौके बढ़ें। इसी मकसद से राज्य सरकार Magnetic Maharashtra कन्वर्जेंस 2018 नाम से इस ग्लोबल इन्वेस्टर summit का आयोजन कर रही है।
2016 में इसी तरह का मेक इन India इवेंट रखा गया था, जहां पे 8 लाख करोड़ तक के निवेश लाने में महाराष्ट्र सरकार सक्षम रही थी, जिसमें से 61% तक का काम शुरू हो चुका है। कहा जा रहा है कि Magnetic Maharashtra के इवेंट के बाद 35 लाख लोगों को रोजगार देने की उम्मीद जताई जा रही है। कैमरामैन विनोद कोइलकर के साथ अमित कोटेचा, जी मीडिया, मुंबई।